Welcome back दोस्तों, BGMI Master Series Season 3 का Format अनाउंस हो चुका है। BGMI Season 3 स्टार्ट होने में ज्यादा वक्त नहीं बचा है और ये Tournament 19 जुलाई से शुरू होने वाला है और इसका Format कुछ इस प्रकार होगा। टोटल यहाँ पर 24 टीम्स इस Tournament में पार्टिसिपेट करने वाली हैं, जिसमें से 20 इनवाइटेड टीम्स हैं और 4 क्वालिफाइड टीम्स हैं। अब आपको बता दूं कि इन 4 क्वालिफाइड टीम्स में से 3 टीम्स तो आई हैं टीवीएस क्वालिफाइड से और एक आई है वन ब्लेड क्वालिफाइड से। साथ ही साथ इस Tournament को 4 पार्ट्स में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट है Opening Week, second League Week, third Playoffs and last Grand Finals. तो सबसे पहले आता है Opening Week. दोस्तों ये स्टेज Tournament के स्टार्टिंग के 3 दिन यानी हो गया आपका 19, 20 और 21 जुलाई को होगा। इसमें 24 टीम्स को 6 इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, मतलब 4 teams in each group and ये सभी टीम्स इन 3 दिनों में टोटल 4 मैचेस खेलेंगे। फिर दोस्तों Opening Week खत्म हो जाने के बाद टॉप 18 टीम सीधा अगले स्टेज जो कि होगा League Week उसमें क्वालिफाई हो जाएंगी। बाकी बची बॉटम्स की 6 टीम्स को ऑडियंस वोटिंग होगी एंड इन 6 टीम्स में से 2 टीम्स जिनको सबसे ज्यादा वोट्स मिलेंगे उन्हें एक चांस मिलेगा League Week खेलने का, लेकिन ऑडियंस वोटिंग में आए हुए बॉटम 4 टीम्स को हम्म, एलिमिनेट होना पड़ेगा। और इस तरह Opening Week की टॉप 18 टीम्स और ऑडियंस पोल से आई 2 टीम्स कुल मिलाकर 20 टीम्स League Week के लिए क्वालिफाई कर जाएंगी। तो अब आते हैं League Week की तरफ, जो Tournament का हमारा नेक्स्ट पार्ट होगा यानी कि नेक्स्ट स्टेज होगा, जो खेला जाएगा फ्रॉम 22 जुलाई से 4 अगस्त तक। दोस्तों इसमें होगा ये कि Opening Week के 20 पार्टिसिपेटिंग टीम्स को इक्वली 5 ग्रुप्स में डिवाइड किया जाएगा, मतलब 4 teams in each group and सभी teams throughout this stage total खेलेंगी 24 मैचेस। फिर इस League Week के खत्म हो जाने के बाद जो भी टीम्स top 4 में आएंगी वो सीधा Grand Finals के लिए क्वालिफाई हो जाएंगी एंड बाकी की बॉटम्स की 16 टीम्स Playoffs में खेलेंगी। नेक्स्ट राउंड है Playoffs दोस्तों, जो 6 अगस्त से 7 अगस्त को खेला जाएगा। इसमें होगा ये कि League Week से आए हुए जो बॉटम 16 टीम्स है ना, टोटल 6 मैचेस खेलेंगी ओवर 2 डे एंड इन 6 मैचेस के बाद top 12 teams Grand Finals के लिए क्वालिफाई हो जाएंगी और बॉटम 4 अनफॉर्चुनेटली उनको एलिमिनेट होना पड़ेगा। फिर आएगा अपना लास्ट स्टेज यानी कि Grand Finals, जो खेला जाएगा 9 अगस्त से 11 अगस्त तक। और दोस्तों Grand Finals में होगा ये कि ग्रुप स्टेज से आई हुई 4 टीम्स और प्लेऑफ से आई हुई टॉप 12 टीम्स यानी कि टोटल हो गई 16 टीम्स यहाँ पर खेलेंगी। हर टीम ग्रैंड फाइनल में डेली 3 मैचेस खेलेगी, यानी देखें तो हर टीम को 9 मैचेस यहाँ पर खेलने होंगे। एंड जब सारे मैचेस हो जाएंगे उसके बाद जब लीडर बोर्ड पे जो टीम टॉप पर होगी ना, वो होगी Battleground Mobile Indian Master Series Season 3 की विनर। तो ये था BGMS Season 3 का Tournament Format, बट बात यहीं पर खत्म नहीं होती। Tournament ऑर्गेनाइजर्स ने Tournament में थोड़ा ट्विस्ट लाने के लिए कुछ नए रूल्स लगाए हुए हैं, जैसे कि हो गया Powerplay, Impact Player and bounties. तो स्टार्ट करने से पहले बात करते हैं Powerplay के बारे में। दोस्तों Powerplay वाला रूल प्रीवियस सीजन में भी था, आपको पता होगा, उसी समय ये इंट्रोड्यूस किया गया था, जिससे हुआ ये कि Tournament काफी इंटरेस्टिंग हो गया, लाइक आईपीएल की तरह। BGMI टूर्नामेंट्स में यूजुअली हर फिनिश पर एक पॉइंट रिवॉर्ड किया जाता है, लेकिन BGMS के Powerplay की वजह से दोस्तों यहाँ पर फर्स्ट जोन में ही हर फिनिश के लिए टीम्स को 2 पॉइंट्स मिलते हैं। एंड ये जो रूल है through out the tournament apply होगा, including Grand Finals. Second rule है Impact Player. इसमें Opening Week में top 4 पर आई हुई टीम्स के आईजीएल अपनी टीम में से रैंडमली चिट ड्रॉ करके एक प्लेयर को बनाएंगे Impact Player.
सिंपल भाषा में आपको बताएं तो होगा ये कि एक कटोरे में सभी प्लेयर्स के नाम डाल दिए और फिर उनके आईजीएल या कोच रैंडमली एक चिट को उठाएंगे और चिट में जिस प्लेयर का नाम होगा वो बन जाएगा Impact Player. और एक और चीज है, ये Impact Player जितने भी फिनिश पॉइंट एक्यूमुलेट करेगा उसका पॉइंट्स डबल हो जाएगा दोस्तों। मानो किसी Impact Player ने चार फिनिश निकाले तो उस टीम को चार के बदले मिलेंगे आठ पॉइंट्स, और अगर उसने Powerplay में चार फिनिशेस निकाले तो उसकी टीम्स को सोलह पॉइंट्स मिलेंगे, सोलह, because Powerplay के दुगने पॉइंट्स हो जाएंगे और Impact Player के दुगने हो जाएंगे, यानी कि four into two into two sixteen, है ना काफी मजेदार। बट ये Impact Player वाला रूल सिर्फ League Week तक ही एप्लीकेबल होगा और उसमें भी केवल वीकेंड्स पर ही, जैसे कि हो गया सैटरडे और संडे, और उस हिसाब से तो ये सिर्फ twenty seven and twenty eight जुलाई को एंड थर्ड एंड फोर्थ अगस्त को एप्लीकेबल होगा। अगला रूल है Bounty System का। देखो इस रूल में League Week के लीडर बोर्ड में जो top 4 टीम्स रहेंगी ना, वो बाउंटी कैरी करेंगी। अगर कोई टीम बाउंटी कैरी करने वाली टीम को पूरी तरह से यानी कि चारों प्लेयर्स को डिफीट करके उन्हें मैच से एलिमिनेट कर दे तो उस टीम को एडिशनल 10 पॉइंट्स मिलेंगे, याद रखना। मगर ये बाउंटी वाला रूल सिर्फ और सिर्फ League Week के लिए ही एप्लीकेबल होगा। Playoffs एंड Grand Finals में ये रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। तो हर मैच के बाद होगा ये कि बाउंटी कैरी करने वाली टीम चेंज होती रहेंगी based on the leader board. मतलब पिछले राउंड Opening Week के लास्ट मैच के बाद top 4 रहने वाली टीम सिर्फ League Week के डे फर्स्ट के मैच फर्स्ट के लिए बाउंटी कैरी करेगी। फिर League Week के फर्स्ट मैच खत्म हो जाने के बाद League Week के लीडर बोर्ड में जो नया लीडर बोर्ड बनेगा उसमें जो टीम्स top 4 में होंगी वो सेकंड मैच में बाउंटी कैरी करेंगे, समझ गए। तो हर मैच के बाद ऐसे ही बाउंटी कैरिंग टीम चेंज होती रहेंगी according to the ranking on the leader board. एक बात सोचो, अगर League Week के सैटरडे या संडे के दिन एक Impact Player Powerplay में बाउंटी कैरी करने वाली टीम को वन वी फोर करके एलिमिनेट कर दे तो उस टीम को Powerplay के टू एक्स, Impact Player के टू एक्स और बाउंटी के एडिशनल 10 पॉइंट्स मिलेंगे दोस्तों। मतलब बस एक टीम के अगेंस्ट बिल्कुल सही वक्त पर वन वी फोर करके टोटल मिलेंगे 26 पॉइंट्स। तो अब देखना यह होगा कि जितना ये सुनने में इंटरेस्टिंग लग रहा है, क्या एग्जीक्यूशन भी उतना इजी होगा। आपका क्या ओपिनियन है इस कंप्लीटली रिवैम्प्ड Format और new rules Powerplay, Impact Player और बाउंटीज के बारे में कमेंट करके जरूर बताना। और अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो बस तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब भी।